हलो बच्चो नमस्कार चलिए नया वीडियो हम लोग शुरू करते हैं और ये वीडियो बच्चो इसके पहले वाला जो वीडियो था वो था कि एवल उसमें कुछ में में पॉइंट था बच्चो जैसे गुड़नखंड हो गया गुड़ज हो गया और उसके गुड़ बच्चों चल ला था चेप्टर नमबर चार, कुछ चीज़े हो गया था, आज हम लोग कूशन स्वालव करेंगे, जो बिगत वर्सों में आये हुए परसन है, चेप्टर नमबर चार का हरियंत बुक की, ठीक है बच्चों, चलिए, पहला परसन बच्चों यही दिया हुआ है यह आया हुआ है जवान नमबोद विद्याले 2018 में बच्चों, और यह जब परसन आया हुआ था बच्चों अधिकतर बच्चों ने यह परसन छोड़ दिया था, बच्चों तो आपको परसन छोड़ना नहीं, आपको हल करना है, कैसे हल के आता है, यह हम लोग जान लेते है तो बच्चों सबसे पहले आप लोग कापी किताब को खोल लीजिए, और यह कुशन नोट कर लीजिए अच्छे से, ताकि आप लगाएं, तो यह चुकि यह इससे नहीं परसन है बच्चों, यह पूछा गया परसन है, जवान अबोद विद्याले में, तो यह परसन बहुत इंपॉर्टन है, बच्चों बहुत इंपॉर्टन है, यह आप लगाएं सवाल, अगर ना लगे तो दो तीन बार परियास कीजे लगाने का, फिर उसके बाद में आप देखिए, हम कैसे इसको स्वाल्व कर रहे हैं, चलिए, इसको स्वाल्व करते हैं, देखिए बच्चों कुष्चन हम लोग पढ़ लेते हैं, क्या लिखा हुआ है, नव तथा साथ, दोनों का एक उभएनिष्ट, गुडज, संख्या ए है, बच्चों इसी में से ए दिया हुआ है, यानि दोनों, यानि गुडज, जो नव से भी डिवाइड होगी, ठीक है बच्चों, और आगे देख लिजिए क्या लिखा हुआ है, यह संख्या बारा सो और तेरा सो के बीच में है, तो संख्या एक आमान ग्यात की है, पहले इस्टब में दिया हुआ है, नव साथ, दोनों का एक उभएनिष्ट, गुडज है, यानि साथ से भी डिवाइड होगी, और नो से भी डिवा तो सबसे पहले देखते हैं, यह बारा सो और तेरा सो जो लिखा हुआ, बारा सो और तेरा सो के बीच में होने चाहिए, तो देखे, सबसे पहले बारा सो और तेरा सो के बीच में कोन है, बच्चों क्या यह बारा सो और तेरा सो के बीच में है, कहें नहीं, यह सो ग्यारा सो यह भी है यह क्या है विडियो बना रहे थे संक्या पद्दन में ही बता दिया था विभाजिता के नियम यानि एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नुस पूरे विभाजिता की नियम बता है बच्चो शाथ वाला फुरा रहे टप लग रहा था तो हमने कहा कि चलो साथ वाला क्या करते हैं कि वह इसे भाग देकर चकल लेना इसमें दे दिया गया है तो सबस यह दो और तीन, दो, दो और एक, तीन ओछे, नव ये भी हो गया बच्चों, जूरोजोड़नें के वही हो जाएगा, यानि ये भी नव से बिभाजित होगी बच्चों, ये देख़ीए, एक और तीन, एक और दो, तीन ओछे, छे, तीन, नौ, नव ओछे, पंद्रा, ये बच्चों यह डिवाइड हो रहे हैं साथ से यह हमारी संख्या हो जाएगे आपको तुरंत लगाना है सवाल ठीक है इस फ्रकार के एगर सवाल पूछे तो तुरंद इसी प्रकार लगाईए कि 9 से विभायत कर लिजिए और 7 से विभायत कर लिजिए अंकों का योग 9 होना चाहिए या 9 का गुड़ज होना चाहिए बच्चों तो यह हो जाएगा 1260 बच्चों यह समझ में आया पहला कुश्चन इसका क्यों यहीं सिंपल ह न और 7 से अगर 9 से भी कटे और 7 से भी कटे बच्चों कोई ऐसा आफसन नहीं होगा जो 7 सी भी इसमें देखिए यह भी 7 से नहीं कटेगा यह यह हो सकता है 7 से कटिया है लेकिन यह तो 1200-1300 के बीच में है ही नहीं पहला तो ऐसे गलत हो गया यह हमारा हो जाएगा आफसन न अच्छे के पहले गुड़ेज पहला गुड़ेज ये 12 और 18 जोडएगे हम तो 30 हो जाएगा य हम 4 अच्छे जोडएंगे तो बच्चों यह بھی 30 हो जायेगा 24 हो छे, ये भी 30 हो जाए, इनका योग कितना आ गया बच्चों, इनका योग आ गया 30 और पलस 30, बराबर 60, तो इन गुडजों का योग कितना हो जाएगा बच्चों, 60, दूसरा आप देखे कौन सा आफ़सन है, आफ़सन, चौथा इसमें है, यही आपको गोला कर देना है ब हम लोग देख लेते हैं प्रशन नंबर तीसरा नंबर जो हमारा प्रशन है वो छे के पर्थम पांच गुर्जों का योग है तो इसमें आपको बताना है चार आफसन दिया हुआ है छे के पर्थम पांस गुर्जों का योग इसमें एक दिया हुआ है ठीक बच्छो अच्छा इसमें देखिये बच्छो इसमें जो ये है जवाहन नबोधे विद्याले 2015 में आया हुआ परसन है बच्छो ये जल्दी में आया हुआ परसन है important भी है इ सकता है यहां से प्रश्ण बन जाए इस बार नवोदे विद्याले में यहां से प्रश्ण बन जाए तो सबसे पहले अभी हम लोग बात किये थे छे के पर्थम चार गुरज का यह कितना आए था बच्चों साथ आ गया था यानि कौन-कौन संक्या थी छे थी अठारा और चोबीस और फिर बारह इसमें बीस में थी च्छे बारह अठारा चोबीस और एक हो जायगा थीज ठीक तो यहां परतं पांच गुर्जों का यो कितना हो जाए घ्राइक बिचो इन सब को जोड लेंगे तोो कितना हो जाएगा नब्वे हो जाएगा गया आप को ही आफसं दिया हुआ पहला आफसं हमारा दीया हुआा लब्बे यह हो गया तुरंत हो गया चलिए बहुत तीजी कोश्चन सा हो गया दूसरा कोश्चन इसी कोश्चन को घुमा कर देगा ठीक बच्चो इसी कोश्चन को घुमा कर दिया हुआ और जमाहन नबोदय बिद्याले 2015 में ही डाला हुआ परसन है यह दखो एक टापिक से उ जो बन नहीं संक्या के दहाई तथा इकाई के अस्थानों पर आए अंकों का अंतर कितना होगा इसमें देखे बच्चो शे के परथम पांस बुरोजो का योग कितना है बच्चो एं छे बारा अठारा चोवबीस और तीस इनका योग अभी निकाले हैं बच्चो इनका इनका योग नब्बे आ गया था अब बच्चो इसमें देखे जो नब्बे योग आया है यानि आने वाली संक्या के दहाई तथा इकाई के अस्थान दहाई पर देखो दहाई इकाई ये है जिरो और दहाई नव है तो दहाई तथा इकाई के अस्थानों पर आए अंकों का अ कितना हो जाए माइनस कर दीजिए तो 9 माई से बच्चो माइनस जीरो करेंगे कितना हो जाएगा कहन नौ भी होगा बच्चो यह बात समझें तो आप'tां कौन सा chakra defined यह ही हो जाएगां दोनों बहुत इजी परश्ण ठाव चवह बहुत आशानी जो प्रशन आप छोड़े हुए हैं वो प्रशन आप बाद में कर सकते हैं ठीक है बच्चों तो चलिए चार प्रशन हो गया है इस वीडियो में पाच्वा प्रशन लोग देख लेते हैं तो कुश्य नंबर पांस है तेरा के पर्थम साथ गुर्जों का योग किसके निकटम ह आपको बताना है कौन साफन सही होगा तो सबसे पहले तेरा के साथ गुर्ज लेते हैं तो एक हो जाएगा तेरा तेरा चबिस तेरा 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 चुका बावन तेरा पच्चे 25 तेरा च्शकट अथा तर तेरा सते एक नबे यह हो गया अब इन सब को हम लोग जोड़ लेते है बचो तो 3 और 6, 9 और 9, 18 और 20 और 25, 25 और 8, 35, 35, 34, 24 अचार हासे लागे 3 और 1, 2, 3, 6, 6, 5, 11, 11, 11, 6, 17, 17, 17, 24, 24 और 9, 33, 33, 6000, 33, 36, 364 बच्चो 364 देखे 364 कों किसके करीम में है 360 है क्या 364 के करीम में है कहें कि 4 कम है यहां कहें कि 364 एक कम एक ज़्यादा है 364 से एक ज़्यादा है तो निकटतन तो बच्चो सबसे अभी यही हो जाएगा यह 70 है यह भी जादा है यह भी जादा है तो option number हमारा दूसरा सही हो जाएगा दूसरा correct answer हो जाएगा ठीक, तीसरा बच्चो question number 6 हम लोग देख लेते हैं 30 के 30 के गुड़ज हैं, जब हाँ नवोदय विद्याले 2011 में आया हुआ परस्न है तो बच्चो देखिए 1 से 30 कट रहा है, 2 से चलो, यह हो गया 14 आफसन एक नहीं लिखे हैं, बच्चो 14 Séb McGa 14 आफसन हो जाएगा 1, 2 3 5 6 और फिर हो जाएगा 10 पंदरा और तीज यह आप संदिया हो बच्छों तो देखिए सब से तीज कट रहा है कि नहीं कट रहा है एक से भी कट रहा है दो से भी कट रहा है तीन से भी कट रहा है पंद से भी कट रहा है दस से भी कट रहा है पंदरा से भी कट रहा है और तीज से भी कट रहा है तो हमा के लिए धन्य बाद